Hello friends, welcome to Knowledge Hub. nimbu ke fayde। नींबू का रस विटामिन सी का भंडार है। शरीर में विटामिन सी घट जाने से स्कर्वी, एनीमिया, हड्डी के जोड़ों की पीड़ा, रक्तस्राव, दांतों के रोग, दमा आदि रोग हो जाते हैं। 40 ग्राम किशमिश, 6 मुनके, 6 बादाम, 6 पिस्ते रात को आधा किलो पानी में कांच के बर्तन में भिगो दें। प्रातः छान कर पीस कर इसी पानी में मिलाकर एक चम्मच शहद और एक नींबू निचोड़कर भूखे पेट पिएं। इससे मानसिक व शारीरिक कमजोरी, थकान दूर हो जाती है। यह इंद्रिय की शक्ति के लिए लाभदायक है। पीलिया के रोग में नींबू का उपयोग। प्याज के टुकड़े नींबू के रस में डाल दें। स्वादानुसार नमक, काली मिर्च आदि भी डाल दें। इसे नित्य दो बार थोड़ा थोड़ा ये प्याज खाने से पीलिया में लाभ होता है। भूख न लगना, अपच होने पर भोजन करने के आधा घंटा पहले एक गिलास पानी में नींबू निचोड़कर पीने से भूख अच्छी लगती है। बवासीर के इलाज में नींबू का प्रयोग। बवासीर या पाइल्स में रक्त आता हो तो नींबू की फांक में सेंधा नमक भरकर चूसने से रक्तस्राव बंद हो जाता है। जुकाम होने पर, जब जुकाम लग गई हो तो एक साबुत नींबू को धोकर एक गिलास पानी में उबालें। नींबू उबलने पर नींबू निकालकर काट लें और इसी गर्म पानी को एक गिलास में भरकर नींबू निचोड़ें। इसमें एक चम्मच अदरक का रस, दो चम्मच शहद मिलाकर इसे पिएं। इससे जुकाम ठीक हो जाएगा। मलेरिया के इलाज में नींबू किसी भी रूप में अधिकाधिक सेवन करने से लाभ होता है। Okay friends, thanks for watching this video.